नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant धनबाद में दस हजार युवाओं को देंगे रोजगार। Jharkhand सरकार बेरोजगारों को रोजगार देने की मुहिम में जुट गई है। श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग लगातार रोजगार मेला सहित अन्य कार्यक्रमों में बेरोजगार युवकों को रोजगार देने के काम में लग गई है। उनतीस अगस्त को धनबाद में भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का कार्यक्रम होने जा रहा है। इस कार्यक्रम में दस हजार युवकों को रोजगार संबंधित ऑफर लेटर उनके हाथों दिया जाएगा। उत्तरी छोटा नागपुर के सात जिलों से युवक ऑफर लेटर लेने धनबाद पहुंचेंगे। धनबाद में ही मुख्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। बता दें, श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग धनबाद की ओर से एक हजार युवकों की सूची तैयार की गई है। इसमें कई कंपनियां में चयन किया गया है। विभाग की ओर से उन्हें सूचित किया जाए कि कार्यक्रम में शामिल होकर ऑफर लेटर प्रदान करें। वहीं हजारीबाग, गिरिडीह, बोकारो से भी संख्या हजार के करीब है। कार्यक्रम को लेकर मुख्यमंत्री सचिवालय से संबंधित विभाग को इस संबंध में पत्र मिल गया है। धनबाद में यह कार्यक्रम स्पोर्ट स्टेडियम आठ लेन रोड में होना है। Jharkhand के 80 उत्कृष्ट विद्यालयों में उन्नीस सौ बानवे सीट खाली। Jharkhand के 80 उत्कृष्ट विद्यालयों में उन्नीस सौ बानवे सीट रिक्त हैं। जिन विद्यालयों में सीट रिक्त हैं उनमें विद्यार्थी अभी नामांकन ले सकते हैं। विद्यालयों में एक जुलाई से कक्षाएं भी शुरू हो गई है। कई विद्यालयों में नामांकन के बाद कुछ विद्यार्थियों ने टीसी ले लिया है। राज्य सरकार द्वारा अस्सी विद्यालय को उत्कृष्ट विद्यालय के रूप में विकसित किया गया है। इन विद्यालयों को सीबीएसई से मान्यता दिलाई गई है। विद्यालय में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा ली गई थी। जिन विद्यालयों में सीट रिक्त रह गई है वहां सीधा नामांकन लिया जा रहा है। बता दें, राज्य के उत्कृष्ट विद्यालय में कुल तेरह हज़ार पाँच सौ अस्सी सीट हैं। इनमें से अब तक ग्यारह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी बच्चों ने नामांकन लिया है। विद्यालय में उन्नीस सौ बानवे सीट अब भी रिक्त हैं। विद्यालय में नामांकन प्रक्रिया जून में ही पूरी कर ली गई थी। केंद्र सरकार से राशन कटौती का असर, सवा करोड़ लोगों पर संकट। Jharkhand में एक करोड़ पच्चीस लाख से अधिक लाभुकों को अगस्त महीने में मिलने वाले राशन पर संकट है। इसका मूल कारण है कि केंद्र ने राज्य को मिलने वाले अनाज में से चौहत्तर हजार मीट्रिक टन की कटौती कर दी है। बता दें, अगस्त महीने के निर्धारित खाद्यान्न के कुल आवंटन लगभग एक लाख छियालीस हजार मीट्रिक टन के विरुद्ध चौहत्तर हजार मीट्रिक टन की कटौती कर ली गई। इसकी वजह से राज्य के आधे से अधिक लाभुकों को खाद्यान्न नहीं मिल पाएगा। आंकड़ों के अनुसार राज्य में दो पॉइंट सात नौ करोड़ लाभुकों को केंद्र अनाज देता है। इस बार करीब पचास फीसदी की कटौती कर ली गई है। ऐसे में करीब सवा करोड़ लोगों को अनाज मिलने पर संकट गहरा गया है। बता दें, Jharkhand के खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने भी स्वीकार किया है कि चौहत्तर हजार मीट्रिक टन अनाज की कटौती से राज्य के समक्ष यह संकट खड़ा हो गया है।
पुलिस कर्मियों को 50 लाख का बीमा। राज्य में किसी भी पुलिसकर्मी की व्यक्तिगत दुर्घटना में मौत या अस्थायी पूर्ण विकलांगता की स्थिति में 50 लाख की राशि मिलेगी। वहीं अस्थायी आंशिक विकलांगता पर 30 लाख व वायुयान दुर्घटना में मौत पर एक करोड़ की राशि मिलेगी। व्यक्तिगत दुर्घटना में मौत पर आश्रित बच्चों की उच्च शिक्षा के लिए 10 लाख तथा अविवाहित बच्चियों की विवाह के लिए भी 10 लाख रुपए देने का प्रावधान किया गया है। वहीं नक्सल हिंसा या उग्रवादी अपराधियों के द्वारा हमले में शहीद हुए पुलिसकर्मियों के आश्रितों को अतिरिक्त 10 लाख रुपए का मुआवजा भी भुगतान किया जाएगा। सोमवार को राज्य पुलिस मुख्यालय में डीजीपी अजय कुमार सिन्हा की उपस्थिति में पुलिस सैलरी पैकेज के लिए एसबीआई के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर हुए। पुलिस की ओर से डीआईजी बजट डॉक्टर शम्स तबरेज और एसबीआई की तरफ से देवेश मित्तल डीजीएम Ranchi ने हस्ताक्षर किए हैं। गोड्डा से तिरपन मवेशी जब्त। Jharkhand के पाकुड़ जिले में स्थानीय थाना पुलिस ने रविवार की रात साढ़े दस बजे रानीपुर मोड़ के निकट छापेमारी कर तस्करी को ले जा रहे तिरपन गोवंशियों को जब्त कर लिया है। अंधेरा के कारण तस्कर भागने में सफल हो गए। गोवंशियों को गोड्डा जिले के बांका मवेशी हॉट से पैदल ही लाया जा रहा था। गोवंशियों को बंगाल ले जाने की तैयारी थी। प्रखंड पशुपालन पदाधिकारी कल्याण सिंह ने प्राथमिकी दर्ज कराई है। प्रखंड पशुपालन ने सभी गोवंशियों का स्वास्थ्य जांच किया। पुलिस ने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि गोड्डा के बांका मवेशी हॉट से कुछ तस्करों द्वारा मवेशियों को खरीद कर पैदल ही ले जाया जा रहा है, जिसे रानीपुर के रास्ते बंगाल ले जाने की तैयारी है। बिना योग्यता विशेषज्ञ बन इलाज कर रहे डॉक्टरों पर होगी कार्रवाई। राज्य में बड़ी संख्या में ऐसे डॉक्टर हैं जो विदेशी की डिग्री के आधार पर मरीजों को धोखा दे रहे हैं। उदाहरण स्वरूप रूस में एमबीबीएस के समतुल्य पढ़ाई के बाद एमडी फिजिशियन की डिग्री दी जाती है, जबकि भारत में एमबीबीएस के बाद पीजी की पढ़ाई करने के बाद एमडी की डिग्री मिलती है। लेकिन रूस से एमडी फिजिशियन करने वाले कई डॉक्टर अपने बोर्ड पर एमबीबीएस और एमडी भी लिख लेते हैं, जबकि रूस से मिली डिग्री में एमडी फिजिशियन के साथ स्पष्ट रूप से एमबीबीएस के समतुल्य भी अंकित होता है। यही नहीं, कई तो दो चार माह का कोर्स करने के बाद विशेषज्ञ लिखते हैं, जबकि उस कोर्स को एनएमसी से मान्यता नहीं होती। बता दें, साइन बोर्ड पर लिखी बड़ी बड़ी डिग्रियों के आधार पर यदि आप डॉक्टरों के ज्ञान का मूल्यांकन करते हैं तो उनसे रोग मुक्ति की उम्मीद करते हैं तो सावधान हो जाए, ये डॉक्टर आपकी जान खतरे में भी डाल सकते हैं।
जैक की नई परीक्षा और पाठ्यक्रम समिति गठित। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने परीक्षा समिति, पाठ्यक्रम समिति के साथ साथ मान्यता समिति व वित्त समिति का गठन कर दिया है। जैक के सचिव सच्चिदानंद तिग्गा ने सोमवार को इसकी अधिसूचना जारी की है। जैक के डॉक्टर अनिल कुमार महतो मान्यता समिति के अध्यक्ष होंगे, जबकि जैक के उपाध्यक्ष डॉक्टर विनोद सिंह को परीक्षा समिति, पाठ्यक्रम समिति व वित्त समिति का अध्यक्ष बनाया गया। जैक मान्यता समिति में विधायक सुदिव्य कुमार, डॉक्टर अरुण कुमार महतो, डॉक्टर राधा रमन साहू व भरत बड़ाइक सदस्य होंगे। वहीं जैक के सचिव मान्यता समिति के सचिव होंगे। वहीं जैक की परीक्षा समिति में विधायक नारायण दास, डॉक्टर दीपचंद्र राम कश्यप, डॉक्टर अरुण कुमार महतो व एस एम ओ मैर सदस्य होंगे। कृषि और पशुपालन निदेशक का पद खाली। Jharkhand में पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी सामान्य से काफ़ी कम वर्षा से कृषि प्रभावित हुआ है। कई जिलों में धान की रोपनी काफ़ी कम हुई है तो अन्य खरीफ फसलों के आच्छादन का भी यही हाल है। राज्य के कई जिलों में लंपी स्किन डिजीज जैसे वायरल बीमारी को लेकर पशुपालक सहमे हुए हैं। ऐसी परिस्थिति में जब Jharkhand में कृषि निदेशक और पशुपालन निदेशक का पद एक दो नहीं बल्कि सत्ताईस दिनों से खाली रहे तो इसका प्रतिकूल असर विभागीय कार्यों पर पड़ना स्वाभाविक है। बता दें 25 जुलाई 2023 को हुए आईएएस अधिकारियों के तबादले के साथ राज्य कृषि निदेशालय और राज्य पशुपालन निदेशालय में निदेशक के पद रिक्त हो गए हैं। सुदेश महतो ने दी स्टूडेंट एक्सप्रेस बस सेवा की सौगात। Jharkhand के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने सोनाहातू प्रखंड के टांगटांग मोड़ में कहा है कि स्टूडेंट एक्सप्रेस बस सेवा के शुभारंभ होने से पढ़ेगा सिली विधानसभा क्षेत्र, बढ़ेगा सिली विधानसभा क्षेत्र जैसे अभियान को मजबूती मिलेगी। यह सेवा दूर दराज के इलाकों से आने वाले छात्रों को आगे पढ़ने और बढ़ने के लिए हौसला भी देगी। चौदह आईएएस अधिकारियों को हुई ट्रांसफर पोस्टिंग। राजधानी Ranchi के नए नगर आयुक्त अमित कुमार होंगे। 2010 बैच के आईएएस अधिकारी अमित कुमार इससे पूर्व खान विभाग डायरेक्टर थे। बता दें, Jharkhand सरकार ने आईएएस अधिकारी अमित कुमार समेत चौदह आईएएस अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है। इनमें कई पदस्थापना की प्रतीक्षा में थे। इस संबंध में कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने सूचना जारी कर दी है। गुमला में बारिश की स्थिति चिंताजनक। गुमला जिले में बारिश की स्थिति ठीक नहीं है। अगस्त माह में दो सौ पैंसठ पॉइंट सात मिलीमीटर सामान्य वर्षपात की जरूरत रहती है, जिसके विरुद्ध 18 अगस्त तक मात्र एक सौ उन्नीस पॉइंट नौ मिलीमीटर सामान्य वर्षपात हुई है। बारिश कम होने के कारण ही खेतीबाड़ी प्रभावित हो रही है। कृषि वैज्ञानिक की माने तो गुमला जिले में अच्छी खेतीबाड़ी लायक जून माह में 205 मिलीमीटर, जुलाई में दो सौ निन्यानवे और अगस्त माह में दो सौ पैंसठ मिलीमीटर सामान्य वर्षपात की जरूरत रहती है, जिसके विरुद्ध जून माह में महज 115 मिलीमीटर, जुलाई माह में 170 तथा अगस्त माह में 18 अगस्त तक 119 मिलीमीटर सामान्य वर्षपात हुई है।
विहिप व बजरंग दल ने 23 अगस्त को गुमला बंद बुलाया। गुमला से 10 किलोमीटर दूर प्रस्तावित प्रखंड टोटो के शिव मंदिर परिसर में आपत्तिजनक सामान फेंकने वालों पर कार्रवाई नहीं किए जाने से नाराज विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल ने 23 अगस्त 2023 को गुमला जिला में बंद बुलाया है। इस संबंध में उपायुक्त के नाम पर समाहर्ता सुधीर गुप्ता को ज्ञापन सौंपा गया। टोटो के निकटतम थाना घाघरा, सिसई, गुमला व टोटो में जिला पुलिस बल व रैपिड एक्शन फोर्स के संयुक्त तत्वावधान में फ्लैग मार्च निकाला गया। इस मामले के आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। डीसी को सौंपे ज्ञापन के संबंध में विहिप के संयोजक मुकेश सिंह ने कहा है कि वर्तमान में हिंदुओं का पवित्र महीना सावन चल रहा है। जिस व्यक्ति ने महाजनी व्यवस्था के खिलाफ लड़ाई लड़ी उसी पर लगाया जा रहा जमीन हड़पने का आरोप। Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमारी सरकार लोगों को जमीन वापस दिलाने का काम किया है। यह विचित्र लगता है कि उनके ऊपर ही कई आरोप लग रहे हैं। वे सोमवार को एक निजी चैनल के कार्यक्रम में बोल रहे थे। बगैर किसी का नाम लिए उन्होंने कहा है कि जिस व्यक्ति ने इस राज्य को महाजनी व्यवस्था के चंगुल से मुक्त कराया, अब उनके ऊपर भी जमीन हड़पने का आरोप लगाया जा रहा है। हेमंत सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार में हजारों एकड़ जमीन रैयतों और ग्रामीणों को वापस कराई गई। ऐसा पहली बार हुआ है जब हजारीबाग में ग्रामीणों को सैकड़ों एकड़ जमीन वापस की गई। वहीं नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज की अवधि विस्तार को सरकार ने रद्द किया। अपनी जमीन की वापस पाने का संघर्ष कर रहे ग्रामीणों की जमीन वापस कराई गई। ईडी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। इस संदर्भ में वे कानूनी विशेषज्ञों से सलाह ले रहे हैं। उल्लेखनीय है कि हेमंत सोरेन को ईडी ने दोबारा समन देकर 24 अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया है। एजेंसी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से उनकी व उनके परिवार की संपत्तियों के बारे में पूछताछ करेगी। इससे पूर्व 14 अगस्त को ईडी ने उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया था। तब उन्होंने ईडी के समन की वैधानिकता को चुनौती दी थी। ईडी को प्रेषित पत्र में उन्होंने कहा था कि राजनीतिक प्रतिद्वंदियों की वजह से उन्हें परेशान किया जा रहा है। सीएम ने चेतावनी दी थी कि अगर ईडी ने समन वापस नहीं लिया तो वह कानूनी मोर्चे पर आगे बढ़ेंगे। बाबूलाल ने कहा, Cm Hemant आदिवासी हितैषी का दिखावा कर रहे हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि आदिवासियों के हितैषी होने का ढोंग रचने वाले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन नाम बदलकर आदिवासियों की जमीन लूट रहे हैं। गरीब पहाड़िया के अनाज से लेकर पत्थर, बालू, कोयला सब कुछ मुख्यमंत्री के इशारे पर उनके लोगों के द्वारा लूटा जा रहा है। बरहेट विधानसभा क्षेत्र के पतना प्रखंड के पहाड़िया समुदाय के अनाज को डकार गए। वहीं अनाज के लिए कुछ लोगों ने आवाज़ उठाई तो उन्हें झूठे मुकदमे में फंसाकर आवाज़ को दबा दिया गया। मरांडी ने यह बात रविवार को बरहड़वा रेलवे स्टेशन परिसर में आयोजित भाजपा की संकल्प यात्रा सभा को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कहा है कि राज्य में कानून व्यवस्था चरमा गई है।
प्रतियोगी परीक्षाओं में नकल करने वालों की खैर नहीं, हर सेंटर में होगा AI tool. National testing agency अब परीक्षा में पारदर्शिता लाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करेगी। इसका ट्रायल भी सफल रहा है। अब हर परीक्षा में नकली परीक्षार्थियों को पकड़ने के लिए एआई टूल का उपयोग होगा। हाल में ही एनटीए ने नोएडा, कोलकाता और रुड़की में ईपीएफओ सामाजिक सुरक्षा सहायता परीक्षा में बैठने वाले तीन मुन्ना भाई को एआई टूल के माध्यम से पकड़ा था। एनटीए के अनुसार ट्रायल के तौर पर दिल्ली के एक केंद्र पर परीक्षार्थियों के चेहरे की पहचान करने वाली मशीन लगाई गई थी। एक प्रत्याशी जब उससे गुजरा तो अलार्म बज गया। इससे अपराधियों को उसके असली परीक्षार्थी होने पर संदेह हुआ। Jharkhand में बड़ी संख्या में होगी सरकारी नियुक्तियाँ। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सोमवार को Ranchi में आयोजित एक कार्यक्रम में कहा है कि हमारी सरकार ने हजारों की संख्या में सरकारी नियुक्ति की है, जल्द ही बड़ी संख्या में और भी सरकारी नियुक्तियाँ की जाएगी। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में वर्तमान सरकार गठित होते ही वैश्विक महामारी कोरोना ने देश और दुनिया में दस्तक दी है। हमारी सरकार ने बिना कोई अफरा तफरी के कोरोना संक्रमण से राज्यवासियों को बचाया। पिछले साढ़े तीन वर्ष में हमारी सरकार कई चुनौतियों के बीच मजबूत कदमों के साथ आगे बढ़ रही है। हमारी सोच है कि हम Jharkhand की जड़ को मजबूत करें। हालात जैसे भी हो, राज्य में विकास के कार्य अवरुद्ध नहीं होनी चाहिए। Jharkhand हर दिन विकास की नई ऊंचाइयों को छुए, इस निमित्त एक बेहतर कार्य योजना बनाते हुए राज्यवासियों की भावना के अनुरूप हमारी सरकार चल रही है। धन्यवाद।